हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज की स्टूडियो में हम लोग Jetpack Compose की Themes के बारे में बात करेंगे। देखेंगे किस तरीके से हम लोग Themes को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, किस तरीके से हम लोग अपनी ऐप का जो लुक एंड फील है उसको कंसिस्टेंट रख सकते हैं, और भी बहुत कुछ। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो ये मैंने एक एम्प्टी प्रोजेक्ट क्रिएट किया है। तो हमारे पास जो इनिशियल स्ट्रक्चर आता है वो कुछ इस तरीके से होता है। अब मैंने अपनी ऐप को नाम दिया था ब्लॉग ऐप, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे लिए एक थीम का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो चुका है ब्लॉग ऐप थीम के नाम से। तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारा एक सिंपल Composable फंक्शन है जो हमारे लिए थीम डिफाइन करता है। तो एक बार इसको एक्सप्लोर करते हैं कि इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इस Composable के अंदर हमारे पास दो पैरामीटर्स हैं। पहला जो पैरामीटर है हमारा वो हमारे को ये बताता है कि अभी हम लोग लाइट मोड में हैं या डार्क मोड में हैं, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारी जो थीम है वो अप्लाई हो जाएगी। तो ये हमारा बूलियन टाइप का है जो हमारे को ये बताएगा कि अभी आप डार्क मोड में हो या लाइट मोड में हो। जो हमारा सेकेंड पैरामीटर है वो हमारा कंटेंट वाला पैरामीटर है और ये हमारा एक Composable एक्सपेक्ट करता है। तो यहाँ पे मैं कोई भी Composable फंक्शन पास कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे मेन एक्टिविटी के अंदर इसको हमने यहाँ पे Composable पास किया है जो कि हमारे इस कंटेंट वाले पैरामीटर में जाके असाइन हो जाएगा। तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ तो अभी के लिए इस कोड को यहाँ से रिमूव कर देते हैं और यहाँ पे एक टेक्स्ट Composable डिफाइन करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको टेक्स्ट देता हूँ Cheezy Code. इसको मैं और सिंप्लीफाई कर सकता हूँ। तो अगर मैं आप लिखता हूँ ब्लॉग ऐप थीम, इन ब्रेसेस को यहाँ से रिमूव कर देते हैं और डायरेक्टली मैं यहाँ पे इसका कंटेंट पैरामीटर एक्सेस करूँगा और इसको इस तरीके से एक लैम्डा असाइन कर दूंगा और इस लैम्डा के अंदर हम लोग अपना टेक्स्ट Composable कॉल कर पाएंगे। तो इस तरीके से भी मैं इसको डिफाइन कर सकता हूँ। ये दोनों सेम ही है, जस्ट डिफाइन करने का तरीका अलग है। अब ये वाला जो सिंटेक्स है हमारा, ये कॉटलिन का एक फीचर होता है जिसमें अगर हमारा ट्रेलिंग लैम्डा होता है, मतलब ये हमारा एक ट्रेलिंग लैम्डा है, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे इसको पास कर सकता हूँ इस तरीके से। यहाँ पे मुझे कंटेंट डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ये वाला जो मेरा लैम्डा है ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारे इस लास्ट पैरामीटर में जाके जुड़ जाएगा। तो ये कॉटलिन का फीचर है, ये Compose का फीचर नहीं है। तो दोनों ही सिंटेक्स वैलिड है, आप कोई सा भी सिंटेक्स फॉलो कर सकते हैं। बट मोस्टली जो आपको Jetpack Compose में मिलेगा वो कुछ इस तरीके से ही मिलेगा कि अगर आपके फंक्शन के अंदर जो आपका लास्ट पैरामीटर है वो लैम्डा एक्सपेक्ट करता है तो आप उसको डायरेक्टली इस तरीके से पास कर सकते हो। तो वहाँ पे आपको नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो इम्प्लिसिट ही होगा। तो आई होप आपको ये सेंस बना रहा होगा। अब इस प्रोजेक्ट के साथ हमारे पास ये चार फाइल्स भी आती हैं जो हमारी मदद करती हैं थीम डिफाइन करने के लिए। तो सबसे पहले ये हमारे पास एक फाइल है Color.kt की। तो जितने भी आपके ऐप के कलर्स होंगे वो आप इस कलर वाली फाइल के अंदर डिफाइन करोगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे कलर्स डिफाइन किए हैं। मेक श्योर करना कि जो आपका Compose का पैकेज है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो रहा हो और इस तरीके से आप यहाँ पे डिफरेंट कलर्स डिफाइन कर सकते हो। सिमिलरली हमारे पास एक शेप वाली फाइल है जिसमें हम लोग शेप्स डिफाइन करते हैं। तो android में हम लोग मटीरियल डिज़ाइन का यूज़ करते हैं और मटीरियल डिज़ाइन में हमारे पास कुछ रिकमेंडेशंस होती हैं कि आपके जो व्यूज़ हैं या जो आपके कंपोनेंट्स हैं वो कुछ इस तरीके से दिखने चाहिए। मतलब अगर मैं बटन की बात करूँ तो बटन के कॉर्नर्स किस तरीके के होंगे, या आप कोई पॉपअप शो कर रहे हो, बेसिकली आपका अलर्ट डायलॉग जो है उसके जो कॉर्नर्स होंगे वो किस तरीके से होंगे। तो उनके जो कॉर्नर्स हैं वो डिफरेंट साइज़ के होते हैं, उसके लिए हमने ये शेप डिफाइन करी है। तो यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन है, स्मॉल, मीडियम, लार्ज। तो अगर मैं इस शेप पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे बटन और स्नैक बार के लिए यहाँ पे हमारे पास ये स्मॉल वाली शेप यूज़ होगी।
सिमिलरली कार्ड और अलर्ट डायलॉग के लिए जो हमारी शेप यूज़ होगी वो हमारी मीडियम वाली यूज़ होगी। और ये जो ड्रॉर्स होते हैं हमारे और ये जो बॉटम शीट होती है वहाँ पे हमारे पास कोई राउंडेड कॉर्नर नहीं होते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास जीरो डी पी डिफाइंड है। तो इस तरीके से हमारे पास ये तीन शेप्स के ऑप्शन है जो हमारी शेप क्लास के अंदर डिफाइंड है। तो यहाँ पे आप अपनी शेप्स भी डिफाइन कर सकते हैं अगर आपको इसको कस्टमाइज़ करना है। सिमिलरली हमारे पास टेक्स्ट स्टाइल्स डिफाइन करने के लिए भी एक ऑप्शन है टाइप डॉट के टी के अंदर हमारे पास एक typography वाला ऑब्जेक्ट होता है, इसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो आपकी ऐप के अंदर जितने भी टेक्स्ट स्टाइल्स होंगे वो आप इस फाइल के अंदर डिफाइन करोगे। तो हमने देखा था हमारे पास ऑप्शन थे H one, H two, H three, body, caption, subtitle. तो उन सबके जो टेक्स्ट स्टाइल्स हैं वो आप एक कॉमन लोकेशन पे डिफाइन कर सकते हैं और अपनी ऐप के अंदर उन टेक्स्ट स्टाइल का यूज़ कर सकते हैं। तो जितने भी आपके composables होंगे वो एक कंसिस्टेंट स्टाइल के साथ आएंगे, मतलब उनकी जो रेंडरिंग होगी वो उनकी कंसिस्टेंट स्टाइलिंग होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉडी वन के लिए हमने एक टेक्स्ट स्टाइल डिफाइन किया है। सिमिलरली यहाँ पे मैं और भी टेक्स्ट स्टाइल डिफाइन कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं एच वन के लिए डिफाइन करता हूँ अभी के लिए, और यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ डिफाइन कर देते हैं। तो इसको एक फॉन्ट फैमिली दे देते हैं कर्सिव के नाम से, और यहाँ पे इसका फॉन्ट वेट दे देते हैं बोल्ड के नाम से, और इसका एक साइज़ डिफाइन कर देते हैं। तो अभी जो हमारा एच वन होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, तो उसको एक फॉन्ट साइज़ दे देते हैं ट्वेंटी टू एस पी का। तो इस तरीके से मैंने एक टेक्स्ट स्टाइल डिफाइन किया है एच वन के नाम से। तो मैं इसको डायरेक्टली अपने कोड के अंदर एक्सेस कर पाऊंगा। तो वापस अपनी मेन एक्टिविटी पे चलते हैं और यहाँ पे मैं एक स्टाइल डिफाइन करता हूँ। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, Material Theme में जो हमारे पास typography है उसका यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं अपना एच वन एक्सेस करूँगा। तो इस तरीके से मैं इसको स्टाइल कर सकता हूँ। तो इसको रन करके देखते हैं क्या आउटपुट आता है इसका। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, इस तरीके से हमारा ये एच वन रेंडर हो रहा है। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। अब इसमें कुछ चेंजेस करते हैं। तो सपोज इसके अंदर एक बटन लगाते हैं जो हमारी थीम को टॉगल करेगा, मतलब हमारी Dark Theme से Light Theme पे आ जाएगा और Light Theme से Dark Theme पे आ जाएगा। तो उसके लिए यहाँ पे कुछ चेंजेस करते हैं। तो इस कोड को मैं ऐसे रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं एक Composable डिफाइन करता हूँ और इसको यहाँ पे नाम देते हैं ऐप। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ थीम के नाम से और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा mutable state ऑफ का, और यहाँ पे जो इसकी इनिशियल वैल्यू है उसको यहाँ पे फॉल्स दे देते हैं। अभी हमारा Composable है तो यहाँ पे मुझे रिमेंबर का भी यूज़ करना होगा और सिंपली ये वाला जो कोड है हमारा इसको यहाँ से कट कर लेते हैं और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इस ब्लॉक थीम में ये जो वेरिएबल है इसको यहाँ पे पास कर देंगे। अब ये जो स्टेट है हमारी ये बूलियन टाइप की है, तो उसी की वैल्यू का यूज़ किया है मैंने जिससे हम लोग इसको टॉगल करा पाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Dark Theme जो है हमारा ये बूलियन टाइप का पैरामीटर है, इसके बेसिस पे हमारे कलर चेंज हो रहे हैं, तो इसी का हम लोग यूज़ करेंगे। तो वापस जाते हैं और इसकी यूआई में भी कुछ चेंजेस करते हैं। यहाँ पे मैं एक कॉलम लगाता हूँ और कॉलम के अंदर ये टेक्स्ट पेस्ट कर देते हैं और इसके अंदर एक बटन डिफाइन करते हैं और सिंपली इस बटन के क्लिक पे हम लोग क्या करेंगे, इस थीम को टॉगल कर देंगे। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा थीम डॉट वैल्यू। तो सिंपली यहाँ पे मैं नॉट ऑपरेटर का यूज़ करूँगा और यहाँ पे लिखूंगा थीम डॉट वैल्यू। तो बेसिकली होगा क्या, अगर इसकी वैल्यू फॉल्स होगी तो वो ट्रू हो जाएगी, अगर वो ट्रू होगी तो वो फॉल्स इसमें असाइन हो जाएगी, और जैसे ही हमारी ये स्टेट चेंज होगी तो हमारा ये वाला जो Composable है दोबारा से रेंडर होगा, तो हमारी थीम चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से हमारा ये फंक्शन काम करेगा। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट Composable का यूज़ कर लेता हूँ जो हमारे बटन का टेक्स्ट शो करेगा। तो यहाँ पे लिखते हैं चेंज थीम।
और ये जो हमारा ऐप वाला Composable है इसको यहाँ से कॉल करा लेंगे। तो सिंपल ही कोड है, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो एक बार इसको रन करते हैं, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो हमारी ऐप रन हो चुकी है। अब जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे बटन का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। तो ये हमारा Dark Theme पे आ चुका है। दोबारा से क्लिक करूँगा तो ये दोबारा हमारा Light Theme पे आ जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग Themes को टॉगल कर सकते हैं। ऑल्दो ये अभी डिफरेंस ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा होगा, तो कुछ चेंजेस करते हैं अपनी Theme फाइल के अंदर। यहाँ पे कुछ कलर्स डिफाइन करते हैं। यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर डिफाइन कर देते हैं और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कलर डॉट रेड। सिमिलरली हमारे पास एक सरफेस वाला ऑप्शन है, इसको भी हम लोग कलर असाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कलर डॉट सियान और सेम यही दोनों प्रॉपर्टीज़ को कॉपी कर लेते हैं और अपनी डार्क कलर Theme में चिपका देते हैं। इसको यहाँ पे ब्लैक कलर कर देते हैं और यहाँ पे इसको ग्रीन कलर का कर देते हैं। और वापस अपनी मेन एक्टिविटी पे जाते हैं और इस कॉलम पे एक बैकग्राउंड कलर डिफाइन कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं बैकग्राउंड कलर डिफाइन कर देता हूँ और यहाँ पे इसको असाइन करते हैं material theme dot colours dot background colour. तो इस तरीके से मैंने अपने कॉलम पे एक बैकग्राउंड कलर डिफाइन कर दिया जो कि हमारी Theme से उठ रहा है। तो जो भी हमारी उस वक्त Theme होगी उसके बेसिस पे हमारे पास ये बैकग्राउंड कलर आएगा। तो इसको रन करते हैं, देखते हैं कुछ चेंजेस होते हैं या नहीं। यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास रेड कलर का बैकग्राउंड आ रहा है क्योंकि हमारी Theme के अंदर जो हमारी Light Theme थी उसमें जो हमारा बैकग्राउंड था वो रेड रंग का था, तो इसलिए हमारे पास यहाँ पे रेड रंग आ रहा है। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये हमारा चेंज हो जाएगा क्योंकि इस डार्क कलर पैलेट के अंदर जो हमारा बैकग्राउंड कलर था वो हमने ब्लैक डिफाइन किया था, इसलिए यहाँ पे ब्लैक कलर आ रहा है। दोबारा क्लिक करूँगा तो ये दोबारा टॉगल हो जाएगा। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो बेसिकली हो क्या रहा है, तो यहाँ पे सिंपली हमने एक स्टेट का वेरिएबल डिफाइन किया है जिसमें हम लोग अपनी Theme रख रहे हैं। उस Theme को हम लोग चेंज करेंगे based on the user input. तो यूज़र इनपुट कहाँ से मिल रहा है हमें? हमें इस बटन क्लिक पे मिल रहा है। तो अभी के लिए तो यहाँ पे हमने सिर्फ ट्रू और फॉल्स रखा है, बट इसके लिए हम लोग एक इनम भी डिफाइन कर सकते हैं जिसमें हम लोग मल्टीपल Themes रख सकते हैं और उसको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सिंपल ही कॉन्सेप्ट है, क्योंकि ये जो हमारा ब्लॉग ऐप Theme है ये एक Composable फंक्शन है और Composable फंक्शन जो है वो स्टेट ड्रिवन होते हैं। तो जैसी उनकी स्टेट चेंज होगी तो अगर आपको कोई Theme चेंज करानी है तो आप ईजिली करा पाओगे। ये एक्सएमएल की तरीके से नहीं है जिसमें हमारे पास बहुत सारे एफर्ट लगते थे एक Theme को चेंज करने के लिए। यहाँ पे हमारे पास सिंपल फंक्शन है, जो आप लॉजिक एग्जीक्यूट कराना चाहते हो आप लॉजिक एग्जीक्यूट करा सकते हो। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो इस तरीके से हम लोग Themes डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। अब इसमें एक लास्ट चीज़ देखते हैं। तो ये जो हमारे पास एक फंक्शन है जो हमारे को ये डिटेक्ट करके बताता है कि अभी आप डार्क मोड में हो या लाइट मोड में हो। तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे ये एक और फंक्शन कॉल कर रहा है। तो अगर मैं इसके अंदर भी जाता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है Local Configuration का, और उस Local Configuration के अंदर हमारे पास एक प्रॉपर्टी है करंट के नाम से जो हमारे को यूआई मोड देती है। तो इसका हम लोग यूज़ करते हैं, इसको कॉपी कर लेता हूँ, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इसके अंदर काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं डॉट लगाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, इनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अगर मुझे अपनी Compose एप्लीकेशन के अंदर इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करना है तो मैं इस Local Configuration का यूज़ करूँगा।
सिमिलरली Composable फंक्शंस के अंदर अगर हमें कॉन्टेक्स्ट को एक्सेस करना होता है तो सपोज मुझे अपने इस Composable के अंदर टोस्ट रेंडर करना है, तो टोस्ट रेंडर करने के लिए मुझे कॉन्टेक्स्ट चाहिए। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से इसको एक्सेस करूँगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Local Context, और यहाँ पे हमारे पास एक करंट वाली प्रॉपर्टी है जो हमारे को कॉन्टेक्स्ट रिटर्न करेगा। तो इस तरीके से हम लोग कॉन्टेक्स्ट का ऑब्जेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। सिमिलरली हमारे पास इसके अंदर एक और प्रॉपर्टी है एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट के नाम से, तो यहाँ पे हम लोग एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो android सिस्टम से रिलेटेड अगर मुझे कुछ चीज़ें एक्सेस करनी है अपने Composable फंक्शंस के अंदर, तो उसके लिए हमारे पास ये लोकल ऑब्जेक्ट्स हैं, इनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे पास डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं, तो इन ऑब्जेक्ट्स को आगे यूज़ करेंगे जब हमें कॉन्टेक्स्ट चाहिए होगा। तो आज की वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। तो सिंपल सा ही वीडियो था, तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 I.